नमस्कार, कक्षा 10 अध्याय 14 सांख्यिकी। आज हम प्रश्नावली 14.3 का प्रश्न तीन करने जा रहे हैं। एक जीवन बीमा एजेंट 100 पॉलिसी धारकों की आयु के निम्नलिखित आंकड़े ज्ञात करता है। माध्यक आयु परिकलित कीजिए। यदि पॉलिसी केवल उन्हीं व्यक्तियों को दी जाती है जिनकी आयु 18 वर्ष या उससे अधिक हो, परंतु 60 वर्ष से कम हो। तो इस सारणी में हमें बाईं ओर आयु दी गई है और दाहिनी ओर उस आयु के अंतर्गत पॉलिसी धारकों की संख्या दी गई है। बच्चों, यह प्रश्न पिछले प्रश्नों से थोड़ा सा भिन्न है। कैसे? देखिए, इसमें हमें वर्ग अंतराल 0 से 10, 10 से 20, 20 से 30 इस प्रकार से नहीं दिए हैं। इसे हम कम प्रकार का बंटन कहते हैं। इसमें है 20 से कम, 25 से कम, 30 से कम, 35 से कम, इस प्रकार से। तो सबसे पहले हम अपनी सारणी में थोड़ा सा बदलाव करेंगे। आइए देखते हैं कैसे। ये सारणी आपको प्रश्न में दी गई है। अब हम एक नई सारणी बनाने जा रहे हैं। देखिए बच्चों, जैसा कि इसमें आप देख सकते हैं, बाईं वाली सारणी में था 20 से कम, हमने इसको वर्ग अंतराल में बदल दिया है 15 से 20। इसी प्रकार से 25 से कम को हमने थोड़ा सा बदल दिया है 20 से 25, 30 से कम वाले को अब हमने 25 से 30, 35 से कम वाले को 30 से 35, अगला 35 से 40, अगला 40 से 45, 45 से 50, 50 से 55 और 55 से 60। इस प्रकार के वर्ग अंतराल हमने अब बनाए हैं। इसके हिसाब से ही पॉलिसी धारकों की धारकों की संख्या यानी कि बारंबारता में भी बदलाव आएगा। देखिए कैसे। 20 से कम दो हैं तो 15 से 20 में भी दो ही रहेंगे। 25 से कम में है 6। बच्चों ध्यान से देखना, 25 से कम यानी 25 साल से कम टोटल 6 पॉलिसी धारक हैं। इसका मतलब 15 से 20 वाले भी तो 6 में आ गए, लेकिन 20 से 25 में कितने होंगे? आप समझ रहे हैं मेरी बात कि 25 से कम में कुल 6 लोग हैं। इसका मतलब जो हमने सबसे पहले खाने में 15 से 20 के दो पॉलिसी धारक लिखे वो भी तो 25 से कम ही हुए ना। तो अगर हमने निकालना हो कि 20 से 25 में कितने हुए तो हम 6 में से 2 को माइनस कर देंगे 4।
देखिए 15 से 20 में है दो लोग 20 से 25 में है चार लोग, टोटल हो गए चार और दो छह लोग, यानी 25 से कम है छह। समझे बेटा? इसी प्रकार से देखिए 30 से कम है 24, उन 24 में ये चार और दो भी आ गए, 30 से कम ही हुए ना, दो भी और छह भी, है ना। तो यदि हमें निकालना हो कि 25 से 30 में कितने हैं, तो हम क्या करेंगे, 24 में से 6 को माइनस कर देंगे, यानी 18, यानी 25 से 30 साल के 18 लोग हैं। अब देखिए 15 से 20 हैं दो साल, दो लोग, 20 से 25 उम्र के हैं चार लोग, 25 से 30 के हैं 18 लोग, तो 18 4 22 और 2 24, यानी 30 वर्ष से कम 24 लोग हो गए। यानी कि हमारा लेफ्ट साइड वाला टेबल और राइट साइड वाला टेबल अभी तक बिल्कुल ठीक जा रहा है। इसी प्रकार से 35 से कम में है 45 वर्ष, तो 30 से 35 में कितने होंगे? हर खाने में बारंबारता को पिछली बारंबारता में से पिछली बारंबारता को घटा दो। 45 में से 24 को माइनस कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा 21। इसी प्रकार 78 में से 45 को माइनस कर देंगे तो आ जाएगा 33। 40 से 45 में नवासी में से 78 को माइनस कर देंगे तो आ जाएगा 11। 45 से 50 में बानवे में से उनानवे को माइनस कर देंगे तो आ जाएगा 3। 50 से 55 में अट्ठानवे में से बानवे को माइनस कर देंगे तो आ जाएगा 6। और 55 से 60 वाले में 100 में से अट्ठानवे को, क्यों? क्योंकि 60 से कम तो सभी हैं, ये जितना भी डाटा दिया, जितने पॉलिसी धारकों की संख्या सारी 60 से छोटे छोटे हैं, तो 55 से 60 में कितने होंगे? जितने 55 से कम है, 60 से कम में से 55 से कम वाले माइनस कर दो, यानी 100 में से अट्ठानवे को माइनस कर दिया तो हमें प्राप्त हुआ 2। बच्चों ये अभी हमारे पास संचयी बारंबारता नहीं आई, ये हमारे पास अभी बारंबारता आई है, यानी एफ। अब हमें निकालनी है इनकी संचयी बारंबारता जैसी कि हमने पिछले प्रश्नों में उतारी है। पहले खाने में 2 ही रहेगा, दूसरे खाने में 2 प्लस चार मिलके हो जाएगा 6, तीसरे खाने में 6 प्लस अठारह मिलके हो जाएगा 24, अगले खाने में 24 और 21 प्लस होके मिल जाए बन जाएगा 45, अगले खाने में 45 और 33 बन मिलकर हो जाएगा 78, अगले खाने में 78 और 11 मिलके हो जाएगा 89, फिर 89 और 3 मिलकर हो जाएगा 92, 92 और 6 मिलकर हो जाएगा 98, और 98 और 2 मिलकर हो जाएगा 100। यही संचयी बारंबारता आपको देखिए लेफ्ट साइड वाले कॉलम में पहले से दे रखी थी। अब हम इसमें से ये लेफ्ट और राइट दो टेबल हैं, इसमें से हमने राइट वाला टेबल बच्चों देखना है। राइट वाला टेबल हमने यहां पर रख लिया है। अब हम जैसे पहले माध्यक निकालते थे वैसे ही इस प्रश्न का भी माध्यक निकालेंगे। देखिए कैसे। सबसे पहले हमें निकालना होता है n बटा दो। N है सौ, सौ को दो से भाग करने पर हमें प्राप्त हुआ पचास। तो अब हम संचयी बारंबारता में देखेंगे कि हमें पचास कहां मिलेगा। देखिए पहले खाने में है सिर्फ दो, दूसरे खाने में है सिर्फ छह तक, तीसरे खाने में है सिर्फ चौबीस तक, यानी अगला खाना देखना पड़ेगा। अगले खाने में है सिर्फ पैंतालीस तक, यानी पैंतालीस पॉलिसी धारक। हमें देखने हैं पचास, तो इसका मतलब पचास आएगा अगले खाने जो कि अठहत्तर तक है, इसकी पचास की गिनती आएगी इस खाने में जो कि ब्लिंक हो रहा है, इसलिए यही हमारा माध्यक वर्ग होगा। इससे हमें यह पता चला कि हमारा माध्यक वर्ग होगा पैंतीस से चालीस। ठीक है बच्चों, अब पैंतीस से चालीस है तो इसकी निचली सीमा हो जाएगी पैंतीस, जो कि होती है एल के बराबर। सी एफ होगा माध्यक वर्ग से पिछले वाली बारंबारता यानी कि पैंतालीस, एफ हो जाएगा माध्यक वाले वर्ग की बारंबारता यानी कि तैतीस, एच हो जाएगा किसी भी वर्ग अंतराल की ऊपरी सीमा में से निचली सीमा को माइनस कर देंगे तो हमारे पास प्राप्त हो जाएगा चालीस माइनस पैंतीस जो कि होता है पांच के बराबर। इन वैल्यूज की मदद से हम माध्यक निकालेंगे। आपको पता है माध्यक का फार्मूला होता है L plus N बटा दो माइनस सी एफ बटा एफ गुना एच। आइए हम वैल्यूज को पुट करके देखते हैं। देखिए L आया था पैंतीस के बराबर प्लस एन बटा दो था पचास के बराबर माइनस सी एफ है पैंतालीस के बराबर बटा एफ है तैतीस के बराबर गुना एच है पांच के बराबर। अब हमें इसे हल करना है। देखिए पैंतीस तो रहेगा ऐसे ही, पचास में से पैंतालीस माइनस करने पर प्राप्त होगा पांच बटा तैतीस, आगे है गुना पांच। अगले स्टेप में देखिए अंश में पांच गुना पांच है जो कि होता है पांच पांच पच्चीस के बराबर। पच्चीस को जब तैतीस से भाग करेंगे तो हमें प्राप्त होगा शून्य दशमलव सात छह और इस शून्य दशमलव सात छह को पैंतीस में प्लस करेंगे तो हमें प्राप्त हो जाएगा पैंतीस प्लस जीरो पैंतीस यानी पैंतीस दशमलव सात छह।
तो इसका मतलब हमें माध्यक प्राप्त हुआ है पैंतीस दशमलव सात छह। तो उपरोक्त आंकड़ों का माध्यक यानी माध्यक आयु हमारे पास कितनी आई है? पैंतीस दशमलव सात छह वर्ष। पैंतीस दशमलव सात छह वर्ष। इस प्रश्न में यदि आपको माध्य और बहुलक भी पूछा है तो वो आप पिछली एक्सरसाइजेज में सीख चुके हैं, इसलिए अब आप उसको स्वयं हल कीजिएगा। माध्यक हमने आपको इस वीडियो के द्वारा समझाने का प्रयास किया है। आशा करता हूं आपको यह प्रश्न अच्छे से समझ आया होगा। धन्यवाद।